ओम ग्रभ्यो नमः गम गणपते ये नमः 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 न जाएंगे आपके दसमस्तान में 10-11 is so active and proactive condition में मकुरू का पड़ा हुआ है बहुत अच्छा condition है साइध मैं कहूँगा कि इससे बढ़िया ग्रहिक परिश्थिती तो और अच्छा दिखाई नहीं देगा जहां चटा में मंगल, दुतियो में राहू, दुतियो में सनी, सोग रही ग्रहन खतम हो चुका है और बहुत 17 तरीक और सुर्य भी आ जाएंगे तो ये क्या बोल रहे हैं अभी, this is the best opportunities and mocha नौकरी खेतर के लिए, लाब खेतर के लिए जिनको अगर कोई पैसा ऐसा तगदा है, तो तगदा में जाईए सपोर्टिव है जहां करमाधिपती लाबस्तान में तो कर्म से लाब, तो काम करोगे तो लाब मिलेगा, काम नहीं करोगे तो लाब नहीं मिलेगा भाग्याधिपती कर्म में तो भाग्या से बड़े सारे कर्म मिलने का भी संभावना है तो एक positive condition यहां पर बन रहा है हाँ जरूर कहूंगा कि अश्टमाधिपती दसम में आने के बाद दसम का बेडागरद हो सकता है लेकिन यही जो सूर्य अश्टमाधिपती पेडा दायक है नीच हो जाते हैं कुंडली में मैं बहुत से मकर रासी के कुंडली में देखा हूं अच्छा फल दे देते हैं क्यों अश्टमाधिप का अगर बॉल का फ्यूज उड़ गया पावर नहीं है तो फिर पिडा का भी फ्यूज उड़ गया ना जिन्देगी में पिडा खतम है दिल्ली वाल एक भाई साब हैं तीन खतम हसा है लेकिन शुरिय रिलेटेड जो प्रॉबलेम है वो बेसीकल ही नहीं है लेकिन शुरिय डाउन हो जाने से जिन्देगे मैं सकति का आधार कहीन कहीं कम हो जाता है और स्टम हने के बाग़िद भी सुरिय सकल सक्ति का अधार है तो इस खेंतर में मैं आप लोग को कहूंगा कि सुरिय भगवान को जितना ज्यादा इस महिना अगर आप लोग जो लोग सुरिय के बारे में अनुभव रखते हैं तो सुरिय भगवान को जल दें वो तो देते ही होंगे मेरे साथ हैं तो आप मास्कराय विदमहे बाला मंग सुर्य गाहितरी और हराम रिम बाला मंत्रा और कुर्ष्ण राय सावर्तमान उनिवेशन भाला भी बहुत सुपर्टिव रहता है या फिर यह जो हिर्ण महें न पात्रे न सत्य सापितम मुखब या फिर आधित्य वर्देश्ट तो तो और पॉ सुर्य साधना कर लेता है उसके जिन्दगी में चाहे मकर हो कुम्भ हो कोई बिरासी हो बाकी ग्रहों का इंपेक्ट एफेक्ट थोड़ा सा कम रहता है मतलब नेगटिव इंपेक्ट मैं देखाऊं बहुत सारे लोग जो सुनी महादसा में भहनकर पीडित होते हैं कभी आप देखना मैं आज हमलों का राउर किला में मा दुरगारा दुरगा माता का विसरजन यात्रा था यानि मेलन यात्रा था सभी करीब करीब एक हज्जा 108 दुरगा पेंडल एक जगा में मेड हो हम लोग उडिया में बोलते हैं सबका समयलन हो फिर विसरजन यात्रा में चलते हैं लेकिन मैं वो जा नहीं पाई इतना भीड था मैं दिया हूँ एक वीडियो अगर कॉपी राइट नहीं आया क्योंकि हमारे यहां तो समलपुरी गाना बजना हो तो फिर लगणा भ कम था लेकिन वहां तक मैं पहुंच नहीं पया जहां से मैं सूट कर सकता था सभी गाड़ी लगे हुए थे एक दौन 108 या उससे ज्यादा था लेकिन नोटंकी वाज लोग पीछे-पीछे आ रहे थे मतलब आज रात को तीन बज जाएगा पहुंचते-पहुंचते वहां फ प्रसासन ही जो कुछ करेगा तो पॉलुशन का मादे नजर रखते हुए तो हमारे राउटला तो छोटा मिनी भारत है हर तपके का मदलब केरल से लेके कन्या कुमारी तक और आसाम मेगालाई से लेके महाराष्ट्र तक सभी तपके के सभी भासा के लोग यहां वेलेबल है तो सबका दुर्गा पुजा किसी का नहीं हिंदू का भी दुर्गा पुजा मुसल्मान भाले भी पुजा उनका भी बसती है उनका भी पुजा होता है तो वो भी आ जाते हैं आजकल हाला कि थोड़ा सा एलाव नहीं कर रहे हैं हर साल उनका पीगे पिटाई ठोगाई जैसे तो तीन साल से उनको थोड़ा सा साथ बेनुन वगर था इस साल साथ उनको अलव हुआ है लेकिन सुनाओं की इस बर भी घुज के तमासा कर दिये है उनका कुछ अलग रहता है मतलब नोटंकी मतलब सच्वेज लोग दुर्गामा का भकत है सभी धरम बाले अपना अपना बस्ती में करते रहते हैं हाला कि उसमें हिंदू का रहता है लेकिन यह लोग घुज के वहां आनत करते हैं ऐसा कोई गलत नहीं करते हैं कोई भूल जाते हैं वो सबको दारू मिल रहा है मुर्गा मिल रहा है फिर पूजा तो चल रहा है सबको ड्रेस कोट कपड़ा मिल जाता है तो भूल जाते हैं अपना घर द्वार और सब कुछ भूल जाते हैं जाधर्ण सब भूल जाते हैं पता नहीं चलते हैं तो बहुत विड़ था तो मैं वो जाकी जो एक साथ सभी इतना सारा माताओं का दर्सन करना हलाकि दूर से देख रहाते हैं लेकिन मेरा मोबैल केमरा सोटो सोपोट नहीं किया उतना दो तो नहीं ला पाया तो बहुत मज़ा आया बच्चों का मतलब मेरा भी जवानी याद आ गया हम भी थोड़ा सा ठुमका लिए ठीक है अच्छा लगा देखके तो अभी अभी जश्ट आ रहा हूं महां से देखके तो I think it may be कहां भी सह था और कहां चला गया तो सुर्य भगवान का थोड़ा सा करें और दूसरा यह है मैं इस वीडियो का बनाने के पीछे रहस्य यह था कि मैं लक्षमी पूजा के वीडियो नहीं बना पा रहा था तो दिखिए अभी और दो चार दिन में मतला लक्षमी का पूजा है तो आप सभी को मेरा अनुरोद रहेगा जो लोग धन का प्रॉबलम में हो पैसा का प्रॉबलम बाले हो रिंड में डूबे हुए हो और कहीं न कहीं पैसा एक बड़ा समस्या बना के रखा है या फिर रोजगार नहीं हो रहा है या ऐसे कंडिशन में इस वार बहुत अच्छा मतलब तुला और मेस का पूर्णिमा है तो सत्रा तरीक मंबला कंडिया मीन का बोर्डर है तुला मेस का बोर्डर है तो वहां का पूर्णिमा है अभी कंडिया में सुर्य भगवान बैठे हैं आज कुंगो में चल रहे हैं तो कल परसो में आ जाएंगे तो यह ऐसे पूर्णिमा में रात को हम लोग का इधर कुवार पुने जन्हगो फुल बढ़ा गाना गाते हैं नाशते हैं लक्षमी माता का अवाहन करते हैं गजा लक्षमी का पुजा होता है लड़कियां जो कुवारी लड़कियां है वो लोग बहुत सुंदर मतलब मातर होता है ताड़ ताड़ का पिठा हो गया उसके अंदर उसको रख देते हैं उसमें स्प्रावडेट होता है स्प्रावडेट होने के बाद चार महिना के बाद ताड़ के बीज को काटते हैं टकवा को अंदर से निकलता है और बहुत अच्छा पकवान पिठा बनता है हम लो आपके पास ये बात करने के पीछे है कि मा लक्षमी का यंत्र भोज पत्र में बनाएंगे और इस लक्षमी पुजा मैं रात को अप्टर दस बज़े से लेके दो बज़े तक मैं भी करता हूँ लक्षमी प्राप्ती यंत्र देख लिजिएगा नेट में मुझे बताने का जरूत नहीं सब कोई जानते हैं इस बार अच्छा योग पढ़ रहा है बोलके बता रहा हूं और एक बार बनाएं कि जिन्दे की भर काम देता है जिसको भी आज तक मैं लिया हूं वो लोग अच्छा रिजल्ट किये हैं और मेरे पास कई सारे सिद्धय अंत्रत में आपने लिभी बना की लगाता हूं पहनता हूं आप देखे होंगे मेरा रुद्राक्षय में भी रहता है कुछ यह अंत्रत तो अच्छा पैसा निकलता ह अच्छा पैसा आता है और हलागी हम लोग उडिया में यही बात बाते हैं केबे नाए हzeit मेल ि एक चलता है क्उपके यह कुघे लिए और गमाप ऊनेए और गमाप ऊने भाजा भाजी को साड़ी चाजार कपड़ा देते हैं लेकिन कभी आप मामा मामी को पहचानते नहीं और एक दिन गुलाओगे तो नहीं देगी ऐसे ही लक्ष्मी माता कभी है डेली यह लक्ष्मी अंत्र का साधना होना चाहिए और जैसे मैं कि हर दिन आज से नहीं शुरू से यह इसी मंत्र का जाब करते हैं और उसको धारन करते हैं जिनका सोना जाता है सोना के ताविज में नहीं तो चांदी के ताविज में इसको धारन कर सकते हो और उसके बाद इसका हवन कर लेना है रात को ही माता लक्ष्मी का हवन कर लेना माता लक्ष्मी मंत्रों में कर सकते ह स्री सुक्त में संपुटित कर सकते हो प्रचंड धन देता है और हम लोग का तो आप्टर देट दुर्गा पुजा नवरात्र के बाद से ही मतलब मातरानी यहां से उठती नहीं है घट बिसरजन हो जाता है लेकिन मुर्ती बिसरजन नहीं होता है क्योंकि अभी काली पुजा तक मातरानी का सेवा चलेगा तो काली पुजा का रात तक भी तो जैसे जैसे उसमें यह अंतर प्रतिष्टा बाकी जो लोग दिये हैं उनका हबन बगेरा चलते रहता है तो आप ल इनका आदि दिवता प्रती दिवता चंद्रमा का लक्स्मी बनती है तो यहां भी लक्स्मी का इनर्जी देता है बहुत मस्त एनर्जी है यहां तो कर सकते हैं और आप उसका चमतकार देख सकते हो मैं तो बहुत से लोगों का जिंदिगी में चमतकार न है questions कि लोग जैनते हैं निलिए उसाल के पुर्णिमा का और लख मी श्रीशोक्तर संपुठित और लख मी जानते हैं कनगधारा और स्रीशुक्त उनके लिए तो और बढ़िया है बहुत धंदेता है देखिए सनी महादसा में बोलते हैं कि लक्षमी चली जाती है छोड़के लेकिन मैं देखा हूँ मेरा सनी का महादसा में अगर ये पार्ट रेगुलर है लेकिन डेंजर है ये भी बता देता हूँ सुरू सुरू में बहुत दिक्कत होता है बहुत बहुत मने जब भी स्रीशुक्त का या लख्मी का या उसका पूरश्रण करने बैठो आपके बंस में कोई न कोई मेरा एक्सप्रेयेंस है आप लोगों का नहीं बी हो गाउने का बुड़ा बुड़ी जाता है ऐसाा कोई तो पूर्ण में भी एक है लाब का पैसा का कमाई का रोजगार का धनप्राप्तीका मतालक्ष्मि का आशिरवाद प्राप्तिका एक योग है और मैं कहुँगा कोई यंत्र धारन करो मत करो आचा इस यṇत्र को जैसे हम लोस को नहीं नहीं बनाना इसको बाहर नहीं रहना है भूज पत्र में अंदर गुसा नहीं कैना जर्णरा पिजैसे रहेगा अंदर खोला ह penalty कोई किससे कोई देने से नहीं देगा भीर जल्दी कोई बना कर देता नहीं हो ऑ कि और मैं भी ऑगर जैसे देते हैं थो मैं भी मतलब दुसरे माध्यम से हमारे जो इंतर लिखते हैं उनके माहतğा से बना के देता हूं, डायरेक्ट में नहीं देता हूं, मैं बोल देता हूं कि बना दे और यहां सिद्ध करके रख दे और देते हैं, मैं भी डायरेक्ट नहीं देता हूं, मैं भी क्यों आपको जूट गोलों कि मैं डायरेक्ट देता हूं, मैं डायरेक्ट नहीं देता हूं, म पाके सभी अंतर देता हूं, तो इसके लिए फिर मैं उसी प्रकार के एक्सपर्ट कड़ुहा पंडित लोगों को रखा हूं, जो लोग, मैं सब कुछ करता हूं, लेकिन वो लोग देता है, तो चली ये तो अलग बात है, मैं देता नहीं देता, लेकिन आप जरूर करना, गुरु का विद्रष्टी इस बार बहुत अच्छा है, पंचम का गुरु, और देखिए, इसको क्यों बोल रहा हूं, इस काली पुजा में मेरा काली यंत्र का बड़े सरे प्रानपतिष्टा नियास करना है, बहुत से मेरे फ्लोय फॉलोयर्स, फेस्बूक बाले भी, यू जड़े देरा है, उनके लिए, द्वादसवा सनी वाला, उनके लिए, वो लोग, मतलब, एक यंत्र का प्रतिष्टा और बना के करीब एक देड़ लाग रुपया लग जाता है, एक कोई सेजन था 35,000 बोल नाम सुनते ही पीछे हड़िया, लग जाता है भाही लोग, वो य लाइफ रिस्क रहता है, आप मैं बता दूँ, पंडित लोगों का भी जो लोग करते भी है प्रानततिष्टा अजिवन न्यास करते हैं, लाइफ रिस्क रहता है, और सब के लिए खेल होता भी नहीं है, तो बड़ा यंत्र का प्रतिष्टा चलता है, बड़े बड़े यंत अजिवाग के लिए मावगला मुखी का यंत्र, ऐसे ही धन प्राप्ति इत्यादी के लिए मालक्ष्मी का यंत्र, लेकिन इसको सो नहीं करना, लक्ष्मी इस नोट एक्स्पोजड यंत्र, यह बाहर नहीं होता है, अंदर रहता है, पोजपत्र में अश्टगंद यस्या ही मिलाया जाएगा अश्टगंद में और उसका आपको धारन करना है, सुद्ध साफ क्योंकि बाता लक्मी का जो भी यह कवज बगर धारन करते हैं, उनको बड़े सा सुद्ध साफ रहना पड़ता है, अश्टगंद सनान करना पड़ता है, पुर्णिमा के दिन में इसका बगरा जाते हो तो हाथ धोना है, जिस वस्तर में लेटन जाते हो उसको पहन के नहीं गुमना है, अलग पहनना है, इस प्रकार का नियम को पालन करना, घर में माच मचली अंडा है, लक्षमी अंतर लगा के नहीं खा सकते हो, बहुत सा नियम है, और ज्यादा तर ड्रेस देगा, और हर दिन इसमें थोड़ा सा सिंदूर, चंदन, अगुरुम, जो यंत्र धारन करते हो, या बना के पहन होगे, उसमें थोड़ा सा देना पड़ता है, थोड़ा सा दूप दिखाना पड़ता है, और जो लोग पनुवती वाले कुंडली के होते हैं, या जिनका दर साधना, मालक्षमी का सरस्र नाम साधना, स्रेशुक्त संपुट साधना, यगया हवन का साधना, ये इस वीडियो का परमलक्ष है, अगर आप लोग इस बार का योग इतना अच्छा है कि क्या बतम में एक्स्प्रेशन करूँ तो और ज्यादा लंबा हो जाएगा, तो इसम बाग्य उत्पन का योग है, और इस कंडिशन में अगर नहीं करते हो तो कब करोगे, मैं कभी आप इतना सारे वीडियो में कभी बोलाने कि लक्षमी अंत्र धारन करो, इस बार कर सकते हो, और जिनके पास स्री अंत्र है तो उनके लिए तो और बढ़िया है, स्री अंत्र का स्राइबाए पूर्ण अभिसेक करना है स्री अंत्र में अश्छन कॊंब सनान मातरा अमश्ण में पुजा के राट में पूज मoterरन घझा का अनिका जैसे सिव महत है, विश्ण भंवन का और यह अヤहां मातरा रानिका रगता है शनान का बढई प्रतमकल सुन कल शेयन तности रन तो ऐसे आपके पास कलेक्शन अगर है तो बहुत बढ़िया है नहीं तो आप कलेक्शन करके प्रयोग रहता है आपके लक्ष्मी प्राक्ति के लिए अच्छा दो यंत्र पनाना एक यंत्र तो आपके तीजोरी के अंदर आस्तान बनाके रखना है और हर दिन अगर पॉसिबल है आपका दुकान का तीजोरी है तो दूब दिखाना है इस लक्षमी पुजा में अगर गुमोती चक्र मिल जाता है या लक्षमी प्राप्ति के लिए कौडी हम लोग उड़ी साह में बोलते हैं अगर यह मिलता है तो और ज्यादा है या चांदी का गणपती लक्षमी और सरस्थती का तिनों का मुर्ति अगर मिल जाता है एक फुट रगर रहता है दिसे दिसने वार वीडियो दिखाया भी हूं आ यहां नहीं है अंदर है to learn अगर आपके आसपास पंचय कभियों सेक्टर नेट में ढूंड के लाके गोबर का पुजा किया जाता है और इसमें बड़े सारे फाइदा भी है इसके तरह में तो जरूर करना चाहिए नेक्स्ट बिंदू यह है कि इस लक्षमी पुजा में जिनको भी धन इत्यादी प्राप्ति कोई भी चाहिए आप प्रपर्टी लेंड प्रपर्टी या पैसा या सुवरन इत्यादी के लिए अगर आप लोग कर रहे हो तो मैं कहूंगा कि इस लक्षमी पुजा में रात्री समय का जो साधना रहेगा इसमें आप सभी जब बैठो तो सब कोई हल्दी का सिनान करके बैठना है यह पंचांग में दिया है देखना आप हमारे ओड़ी समल आपका में नहीं दिया होगा सुर्य संक्रांती के दिन में जैसे बता रहा था रहें क्या-क्या में स्ञान करोगे अगर दिखाई दे तो दुबरा बोल अगर मिल जाए तो अक्ष्ट्र गंध हरिद्रा हरिद्रा मतलब हल्दी हुआँ यह आ गया इसमें बताया गया है कि इस महिना कस्तूरी मिस्रत जल बॉलना भूल मिल गया यह दूस्तर बीज कस्तू प्रिजल और सर्बल सधी सनान विश्ण मंत्र में सनान करके लक्ष्मी माता का पूजन करना है तभी काम में देगा अच्छा यहां और बता दू एक बार की जो लोग सुर्य नीच हो जाने जा रहें तो सुर्य संक्रांति में सुर्य भगवान को स्वेत बस्त्र दान करना सफे कारकर कि और कि पूठ अन्भ अगणी सूरिय भगवान को देना है कि वीटंभाश करता आए यह यह धे की भगवान सुर्य को पूजा करना है यह संक्रांती में और यह पूरा महिना अगर lira भगवान कर रहे हो और सुरीय का जब भी जल अरग्या दे रहे हो इस महिना तो करांग नयास और ये नयास विदि के सात देना है करांग नयास से लेके बाकि जो अंग्ष्टभ्याभ्या नमा परिसानी लेगा परिसानी उभरलोड रहेगा इसमें कोई दोराय नहीं है बैक पूलिंग लेक बैटिंग भी होगा बॉस के दोरा थोड़ा सा कहीं है कहीं पुड़ित भी बनोगे लेकिन उत्रा ज्यादा नहीं है अगर सुर्य भगवान को आप खुप्चे में ले लेते हो लक्षमी पुजा का समय आ गया आप लोग जरूर करें और धन्यवाद नमस्कार